ये जो सर्टिफिकेट आप देख रहे होंगे दोस्तों, इसे किस प्रकार से आप फ्री में प्राप्त कर सकते हैं, साथ ही दोस्तों इस सर्टिफिकेट को किस प्रकार से हमें डाउनलोड करना है, पूरी बातों को दोस्तों हम इस वीडियो के माध्यम से कवर करने की कोशिश करेंगे। ये ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट रहा दोस्तों, जो Nielit के द्वारा दिया जाता है, मतलब दोस्तों national institute of electronics and information technology, मतलब Nielit के द्वारा ये सर्टिफिकेट हमें प्राप्त होता है। जब भी आप इस सर्टिफिकेट को प्राप्त करना चाहेंगे दोस्तों, तो आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट में जाके पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है, जिसमें दोस्तों हमें पाँच से छः सौ रुपया online पेमेंट करना रहता है। उसके बाद इसकी एग्जाम को हम एग्जाम सेंटर में जाने के बाद इस सर्टिफिकेट को प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों हमने इस सर्टिफिकेट को किस प्रकार से प्राप्त किया, तो चलिए इसकी जानकारी भी मैं आप सबों को बता देता हूं। ये जो सर्टिफिकेट हमने फ्री में प्राप्त किया है दोस्तों, ये हमने डिजिटल विलेज के माध्यम से प्राप्त किया है, क्योंकि दोस्तों आपके आसपास ब्लॉक वाइज आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं आपको डिजिटल विलेज मिल जाएगा csc का, जहां पे इस प्रकार की प्रोजेक्ट कभी-कभी चलाई जाती है। तो ध्यान ये रखना है दोस्तों, डिजिटल विलेज जो है csc का वो दो प्रकार का है। एक तो कॉर्पोरेट डिजिटल विलेज होता है, दूसरा डिजिटल विलेज होता है दोस्तों MEIT का, जो गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाता है। तो इस प्रकार के डिजिटल विलेज में इस प्रकार की प्रोजेक्ट कभी-कभी आती है, जिसके माध्यम से दोस्तों हमने ये जो सर्टिफिकेट है इसे हमने प्राप्त किया है। इस सर्टिफिकेट को प्राप्त करने के लिए आपको जैसा कि पता ही होगा कि एग्जाम पहले हमें फाइनल करना होता है, उसके बाद ये इस प्रकार की सर्टिफिकेट हम इसकी ऑफिशियल वेबसाइट में जाने के बाद डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आगे हम जानेंगे किस प्रकार से इस सर्टिफिकेट को हम डाउनलोड कर सकते हैं। ट्रिपल सी की सर्टिफिकेट को डाउनलोड करने के लिए दोस्तों Nielit की ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे, जिसकी लिंक ये रहा student dot Nielit dot G O V dot in. इसी वेब पोर्टल को दोस्तों हमें ओपन करना है अगर हम इस सर्टिफिकेट को डाउनलोड करना चाहते हैं। तो पहला डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार का होगा इसकी ऑफिशियल वेबसाइट की। तो यहाँ पे हमें क्या करना है दोस्तों, ये जो नोटिफिकेशन आप देख पा रहे होंगे इसे क्लोज कर देना है। इसके बाद कर्सर को डाउन करना है। नीचे ऑप्शन देख पा रहे होंगे डाउनलोड सर्टिफिकेट हमारे कर्सर के पास, इसी ऑप्शन पे अब हमें आगे क्लिक करना है। जैसे हम क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का डैशबोर्ड आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पे हमें करना क्या है दोस्तों, रेगुलर सर्टिफिकेट पे हम क्लिक करेंगे अगर सर्टिफिकेट को हम डाउनलोड करना चाहते हैं। और किस सर्टिफिकेट को हम डाउनलोड करना चाहते हैं, कौन सी सर्टिफिकेट हमारी थी, तो हमारी जो सर्टिफिकेट थी दोस्तों वो ये रहा, कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट, मतलब ट्रिपल सी का। तो हम इस कोर्स को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद किस ईयर में हमने एग्जाम दिया था उस ईयर को यहाँ से हमें सिलेक्ट कर लेना रहता है। इसके बाद दोस्तों किस मंथ में हमने एग्जाम दिया था उस मंथ को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना रहता है। तो जिस भी मंथ में हमने एग्जाम दिया था उस मंथ को हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों आप अपने एडमिट कार्ड से यहाँ पे आपको रोल नंबर फिल करना होगा, जो आप एडमिट कार्ड से आसानी से यहाँ पे रोल नंबर फिल कर सकते हैं। इसके बाद आगे क्या करना है दोस्तों, हमें अपनी डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे फिल करना है। इसके बाद आप इस सिक्योरिटी कैप्चा को देख पा रहे होंगे, उसे भी यहाँ पे हमें फिल करना है और आगे हमें सबमिट करना है। तो चलिए इन सबको हम फटाफट कर लेंगे।
जैसे ही दोस्तों हम सबमिट करेंगे उसके बाद हमें कर्सर को फिर से डाउन करना है। गेट वेरिफिकेशन कोड में आप देख पा रहे होंगे ईमेल और मोबाइल की ऑप्शन दी हुई है, तो आप जिसमें भी आप गेट ओटीपी मंगाना चाह रहे हो तो वो सेलेक्ट कर लेना है आपको। तो चलिए अभी हमने मोबाइल यहाँ पे सेलेक्ट किया है। इसके बाद दोस्तों फिर से हमें यहाँ पे सिक्योरिटी कैप्चा को फिल करना है। तो जो भी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं यहाँ पे हम फिल कर देंगे। इसके बाद हमें आगे अपने मोबाइल नंबर को यहाँ पे फिल करना है और इसके बाद हम सेंड एसएमएस करेंगे। जैसे ही हम सेंड एसएमएस करेंगे तो इस प्रकार का नोटिफिकेशन आप देख पा रहे होंगे, OTP has been send to your mobile number. यहाँ पे ओके कर देना है और जो भी ओटीपी हमारे मोबाइल पे आई होगी उसे यहाँ पे हम फिल करने के बाद सबमिट कर देंगे। ओटीपी हमारे मोबाइल पे आ चुकी है, यहाँ पे हम उसे फिल कर देंगे दोस्तों। इसके बाद फाइनली हमें सबमिट कर देना है। नेक्स्ट डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार का होगा जहाँ पे आप अपनी पूरी डिटेल को देख पा रहे होंगे। इसके बाद दोस्तों हमें करना क्या है, कर्सर को जैसे ही हम डाउन करेंगे तो यहाँ पे आप दोस्तों ऑप्शन आ चुकी है डाउनलोड सर्टिफिकेट की। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हम अपनी सर्टिफिकेट को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। इंस्टीट्यूट नेम में दोस्तों आप देख पा रहे होंगे डिजिटल विलेज और जो भी ये सेंटर वेंटर है सारी डिटेल आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। और ये रहा दोस्तों हमारी सर्टिफिकेट। तो इस प्रकार से हमें ट्रिपल सी का जो सर्टिफिकेट होता है उसे हम इस प्रकार से डाउनलोड आसानी से कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों ये छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.